नमस्कार दोस्तों, मैं हूं जितेंद्र चौधरी। स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Jk EduTech में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे पांच ऐसे Multibagger stocks के बारे में जिसको यदि आप इस गिरावट भरे माहौल में खरीदते हैं तो आने वाले टाइम में आपको जो है एक बम्पर रिटर्न बनता हुआ दिखेगा। क्योंकि अभी का जो माहौल है दोस्तों, बिल्कुल पैनिक का माहौल है। जहां पर देखिए किसी भी देश के मार्केट को देखिए, चाहे वो यूएसए के मार्केट को देखिए, जापान के मार्केट के देखिए, रसिया के मार्केट को देखिए, यूक्रेन और रसिया के बीच जो युद्ध चल रहा है उसके वजह से पूरे ग्लोबल मार्केट में जो है क्राइसिस का माहौल बना हुआ है। तो इस समय इंडियन मार्केट में भी भयंकर रूप से गिरावट हो रही है। तो इस गिरावट भरे माहौल में यदि इन पांच Stocks में आप जो है धीरे धीरे माल उठाते हैं तो आगे चल के आपको एक बम्पर मुनाफा होता हुआ दिखेगा। तो जो पहला स्टॉक है दोस्तों, फाइनेंस सेक्टर से रिलेटेड कंपनी है दोस्तों, Bajaj Finance लिमिटेड। अभी ये शेयर आपको छः हज़ार सात सौ चालीस रुपये के भाव पे मिल रहा है। एक Multibagger share है दोस्तों, और अभी तक अपने निवेशकों को इसने पिछले पाँच सालों में, जिसमें कोरोना काल भी शामिल है 2020 में, तो 515 परसेंट से भी ज़्यादा का रिटर्न Bajaj Finance लिमिटेड ने अपने निवेशकों को पिछले पाँच सालों में बनाकर दिया है। तो एक Multibagger share है दोस्तों, इसको आपको बिल्कुल इग्नोर नहीं करना चाहिए क्योंकि इस कंपनी का फंडामेंटल काफ़ी स्ट्रांग है और वेल इस्टेब्लिश कंपनी है। चार लाख सात हज़ार चार सौ सात करोड़ का इसका market कैप है, आपको एक नहीं भूलनी चाहिए। और निफ्टी फिफ्टी की एक दिग्गज कंपनी है। तो Bajaj Finance लिमिटेड को आप जो है अपने वॉच लिस्ट में ऐड कीजिए और जब भी गिरावट मिले आप धीरे धीरे एक एक शेयर, दो दो शेयर अपने कैपिटल के हिसाब से खरीदते जाइए। क्वार्टर वन में देखेंगे तो छः हज़ार सात सौ बयालीस करोड़ का रेवेन्यू, क्वार्टर टू में देखेंगे तो सात हज़ार सात सौ इकतीस करोड़ का रेवेन्यू और क्वार्टर थ्री में देखेंगे तो आठ हज़ार पाँच सौ तैंतीस करोड़ का रेवेन्यू Bajaj Finance लिमिटेड ने जनरेट किया है। वहीं प्रॉफिट देखेंगे तो क्वार्टर वन में एक हज़ार दो करोड़ का प्रॉफिट, क्वार्टर टू में देखेंगे तो एक हज़ार चार सौ इक्यासी करोड़ का प्रॉफिट और क्वार्टर थ्री में देखेंगे तो दो हज़ार एक सौ पच्चीस करोड़ का नेट प्रॉफिट इस कंपनी ने जनरेट किया है। तो Bajaj Finance लिमिटेड का बिजनेस मॉडल काफ़ी अच्छा है, इसकी बैलेंस शीट काफ़ी अच्छी है, तो आप चाहें तो इसको अपने रडार पे रख सकते हैं। ये मेरा फेवरेट स्टॉक है दोस्तों। और जो दूसरा Stocks है इसके बारे में मैंने जो आज की जो पहला वीडियो अपलोड किया था आज की डेट में, आप जाकर देख सकते हैं सेक्टर लीडर वाले में, उसमें मैंने इसका जिक्र किया है। और आज में भी इसमें काफ़ी अच्छी गिरावट देखने को मिली। Asian Paint limited painting sector का जो है दिग्गज स्टॉक है और निफ्टी फिफ्टी का भी दिग्गज स्टॉक है। अभी आपको अट्ठाईस सौ इकहत्तर रुपये के भाव पे मिल रहा है। पिछले पाँच सालों में देखेंगे तो Asian Paint लिमिटेड ने एक सौ अठहत्तर परसेंट का रिटर्न अपने निवेशकों को बनाकर दिया है और म्यूचुअल फंड्स और फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर का जो है मन पसंदीदा Stocks है। तो इसमें आप चाहें तो अपने रिस्क के हिसाब से, अपने कैपिटल के हिसाब से थोड़ी-थोड़ी क्वांटिटी हर एक डिप में जब भी पाँच परसेंट की गिरावट हो यहाँ से आप जो है खरीद कर चल सकते हैं।
और जो तीसरे Stocks के बारे में दोस्तों मैं आपके सामने डिस्कस करूंगा, ये तीसरा Stocks अभी मार्केट में इस कंपनी को आए पिछले पाँच, अभी पाँच साल भी पूरा नहीं हुआ और इस कंपनी का नाम है दोस्तों एवेन्यू सुपर मार्ट लिमिटेड, जिसे आप लोग डी मार्ट के नाम से जानते हैं। तो आज भी इसमें 0.70% की गिरावट देखने को मिली। अभी अपने काफ़ी सस्ते वैल्यूएशन पे ये जो है डी मार्ट का शेयर आपको मिल रहा है। और पिछले पाँच सालों में देखें तो इसने जो है पाँच सौ इक्यानवे परसेंट का रिटर्न बना कर दिया है, जो कि एक Multibagger share है दोस्तों, क्योंकि इस कंपनी को अभी मार्केट में लिस्ट हुए पाँच साल भी नहीं हुए है। जब ये कंपनी अपना आईपीओ लाई थी तो डबल के साथ जो है लिस्ट हुई थी, हंड्रेड परसेंट गेन के साथ लिस्ट हुई थी। तो इसको आपको इग्नोर नहीं करना चाहिए, क्योंकि रिटेल सेक्टर में एक दिग्गज कंपनी है दोस्तों। इस कंपनी का फंडामेंटल भी काफ़ी अच्छा है, बैलेंस शीट भी काफ़ी तगड़ी नजर आती हुई दिख रही है। मार्केट कैप की बात करें तो दो लाख छिहत्तर हज़ार नौ सौ तिरपन करोड़ का इसका मार्केट कैप है। पाँच हज़ार नौ सौ रुपये इसकी बावन वीक का हाई प्राइस है और दो हज़ार छः सौ छिहत्तर रुपये बावन वीक का लो प्राइस है। स्टॉक भी एक सौ सतासी का है। और सेल्स देखें तो क्वार्टर वन में क्वार्टर वन में देखें तो सेल्स अच्छी है और ईयर ऑन ईयर बेसिस के ऊपर देखें मार्च 2020 में देखें तो चौबीस हज़ार आठ सौ सत्तर करोड़ का सेल्स, मार्च 2021 में देखें तो चौबीस हज़ार एक सौ तैंतालीस करोड़ का और अभी इस करंट ईयर में उनतीस हज़ार छः सौ दो करोड़ का सेल्स जो है Avenue super mart limited D mart ने जनरेट किया। यानी डी मार्ट का सेल्स क्वार्टर ऑन क्वार्टर और ईयर ऑन ईयर जो है अच्छा परफॉर्म करता हुआ नजर आ रहा है। वहीं आप इसके प्रॉफिट को देखेंगे, नेट प्रॉफिट को देखेंगे तो पहले 903 करोड़, फिर 1301 करोड़, अब बीच में थोड़ी सी डाउन हो गई थी एक हज़ार निन्यानवे करोड़, लेकिन फिर इस साल अभी एक क्वार्टर का रिजल्ट बाकी है जिसमें एवेन्यू सुपर मार्ट लिमिटेड ने एक हज़ार चार सौ अस्सी करोड़ का नेट प्रॉफिट जनरेट किया है। यानी कंपनी का बिजनेस मॉडल काफ़ी अच्छा है और इसका जो फ्यूचर है वो काफ़ी ज़्यादा मल्टीफोल्ड होने वाला है। तो जो चौथा नंबर का स्टॉक है दोस्तों, ये भी एक कमाल का स्टॉक है और ये जो है केमिकल सेक्टर का स्टॉक है। इसको भी आपको अपने पोर्टफोलियो में हर एक गिरावट में थोड़ी-थोड़ी क्वांटिटी में खरीद के रखना चाहिए। तो इसका नाम है दोस्तों आरती इंडस्ट्री लिमिटेड। जी हाँ दोस्तों, आरती इंडस्ट्री लिमिटेड एक Multibagger share है और अभी आपको आठ सौ बयासी रुपये दस पैसे के भाव पे मिल रहा है। क्रूड ऑयल के दाम बढ़ने के कारण इसमें भी गिरावट देखने को मिली और 2.36% की गिरावट के साथ आज Aarti इंडस्ट्रीज लिमिटेड ने अपनी क्लोजिंग दी। तो पिछले पाँच सालों के रिटर्न को देखेंगे तो आरती इंडस्ट्री लिमिटेड ने पिछले पाँच सालों में अपने निवेशकों को साढ़े तीन सौ परसेंट से ऊपर का रिटर्न बनाकर दिया है। अब बैंक और एफडी यानी फिक्स डिपॉजिट आप बैंक में करते हैं तो आपका पैसा नौ साल दस साल में दूना होता है, लेकिन यहाँ पर पाँच सालों में साढ़े तीन सौ परसेंट का रिटर्न, यानी किसी ने एक लाख लगाया हुआ तो उसका जो प्रॉफिट होगा तीन लाख। तो इस, इससे बेटर आपको क्या चाहिए।
large cap की कंपनी है दोस्तों, इकतीस हज़ार नौ सौ सत्तर करोड़ का इसका मार्केट कैपिटलाइजेशन है। अभी आठ सौ इक्यासी रुपये के भाव पे मिल रहा है। पच्चीस रुपये साठ पैसे इसका स्टॉक भी है और ग्यारह सौ अड़सठ रुपये इसने अपने बावन वीक का हाई बनाया है। पाँच सौ छियानवे रुपये आरती इंडस्ट्री लिमिटेड का बावन वीक का लो प्राइस है। और इसका भी आप देखें तो क्वार्टर वन में तेरह सौ सत्रह करोड़ का सेल्स, क्वार्टर टू में देखें तो पंद्रह सौ बावन करोड़ का सेल्स और क्वार्टर थ्री दिसंबर में देखें तो दो हज़ार तीन सौ छिहत्तर करोड़ का सेल्स आरती इंडस्ट्री लिमिटेड ने जनरेट किया है। यानी आरती इंडस्ट्री लिमिटेड का सेल्स ईयर ऑन ईयर और क्वार्टर ऑन क्वार्टर अच्छा परफॉर्म करता हुआ नजर आ रहा है और इसी के हिसाब से इसका जो नेट प्रॉफिट है ये भी शानदार तरीके से ग्रोथ हो रहा है। 136 करोड़, फिर क्वार्टर वन में देखें एक सौ पैंसठ करोड़, क्वार्टर टू में देखें तो एक सौ छिहत्तर करोड़ और क्वार्टर थ्री में तो कमाल ही हो गया, सारे रिकॉर्ड टूटते हुए यहाँ पर नजर आए और सात सौ बहत्तर करोड़ का नेट प्रॉफिट हुआ है क्वार्टर थ्री में, यानी दिसंबर क्वार्टर में आरती इंडस्ट्री लिमिटेड को। तो जब जब गिरावट मिले आप इसमें जो है थोड़ी थोड़ी क्वांटिटी जो है ऐड करके चल सकते हैं। और जो पांचवा स्टॉक है दोस्तों, ये एक मोनोपोली वाला स्टॉक है और अभी ये छोटी कंपनी है तो थोड़ी सी रिस्क है, लेकिन आप यहाँ पर जो है इसमें भी निवेश कर सकते हैं क्योंकि फ्यूचर में इसमें भी बहुत सारा पैसा बनने वाला है। तो इसका नाम है दोस्तों इंडियन एनर्जी एक्सचेंज लिमिटेड। जी हाँ दोस्तों, इंडियन एनर्जी एक्सचेंज लिमिटेड एक मोनोपोली सेक्टर का स्टॉक है और दो सौ तेरह रुपये साठ पैसे के भाव पे मिल रहा है आपको। और आज मार्केट में जो है गिरावट के साथ इसने अपनी क्लोजिंग दी और zero point two one percent total पैंतालीस पैसे की गिरावट के साथ जो है इंडियन एनर्जी एक्सचेंज लिमिटेड जो है बंद होता हुआ दिखाई दिया। ये भी मार्केट में अभी ज़्यादा दिन नहीं हुआ इस शेयर्स को आए, अभी तीन साल से कम टाइम हुआ है इंडियन एनर्जी एक्सचेंज लिमिटेड को स्टॉक मार्केट में लिस्ट हुए और तीन सालों के अंदर अंदर इसने 309 परसेंट से ऊपर का रिटर्न बना कर दिया है। तो इस कंपनी का भी फंडामेंटल काफ़ी अच्छा है, आप जाइए इसके बारे में रिसर्च कीजिए क्योंकि मुझे लगता है कि आने वाले टाइम में ये जो 200 का शेयर्स है आपको 2000 के लेवल तक भी जा सकता है। तो मार्केट कैप की बात करें तो 19,205 करोड़ का इसका मार्केट कैप है, तीन सौ उन्नीस रुपये इसके बावन वीक का हाई प्राइस है और संतानवे रुपये नब्बे पैसे इसके बावन वीक का लो प्राइस है। स्टॉक भी सड़सठ रुपये तीस पैसे का है। एक बार इंडियन एनर्जी एक्सचेंज लिमिटेड के सेल्स को देखेंगे तो आप पाएंगे कि पहले क्वार्टर वन में 90 करोड़, फिर 109 करोड़ और अभी 114 करोड़, यानी कंपनी का जो रेवेन्यू है, जो कंपनी का सेल्स है, जो कंपनी का बिजनेस है, धीरे धीरे ग्रोथ कर रहा है, लेकिन काफ़ी बढ़िया तरीके से ग्रोथ कर रहा है। हर क्वार्टर में 20 से 25 परसेंट की तेज़ी जो है सेल्स में देखने को मिल रही है और उसी के हिसाब से इंडियन एनर्जी एक्सचेंज लिमिटेड के प्रॉफिट को देखें तो पहले 60 करोड़, फिर चौंसठ करोड़, फिर चौंसठ करोड़ क्वार्टर वन में और क्वार्टर टू में अठहत्तर करोड़ और क्वार्टर थ्री में 80 करोड़ का net profit Indian energy exchange limited को हुआ है। और सबसे बड़ी बात कि इंडियन एनर्जी एक्सचेंज लिमिटेड पूरी तरह से डेप्ट फ्री कंपनी है। कंपनी के ऊपर मात्र 11 करोड़ का कर्जा है, जो कंपनी शॉर्ट टर्म का कर्जा है, कभी भी चुकता कर सकती है। 600 करोड़ रुपए कंपनी के पास क्वार्टर टू के डेटा के अनुसार रिजर्व प्राइस बचा हुआ है। तो जब मार्केट में जो रैली आएगी, जब मार्केट में जब स्थिति नॉर्मल आए होगी तो इन सब शेयरों में भी भयंकर तेजी आएगी। तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइए कि इन पांच Stocks में आपका फेवरेट स्टॉक कौन सा है और इनमें आप खरीदारी करते हैं या नहीं। तो मुझे उम्मीद है कि ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। यदि वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इस वीडियो को अधिक से अधिक लाइक कीजिए ताकि हमारा मोटिवेशन बना रहे। नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। दोस्तों वीडियो देखने के लिए आप सभी लोगों का तहे दिल से एक बार फिर से बहुत बहुत धन्यवाद। गुड नाइट, शुभ रात्रि।